नमस्कार दोस्तों, पहाड़ीआयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये जो पत्ता आप देख रहे हो, ये करंज का पत्ता है। आज मैं आपको इसी करंज के फायदे के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, फायदा जानने से पहले आप इस पेड़ को देख लीजिए, पहचान लीजिए। ये देखिए दोस्तों, ये करंज के फली है जो कि सूख चुके हैं। जब कच्चा रहता है या फली तो हरा हरा होता है, और जब सूख जाता है तो इस तरह से ब्राउन कलर का हो जाता है। और दोस्तों, यह करंज का पेड़ करीबन या तो मध्यम आकार का है, कम से कम तीस से चालीस फुट ऊंचा है, और इसमें बड़े-बड़े पेड़ भी होते हैं। और दोस्तों, इसमें खूबसूरत फूल भी होते हैं, गुच्छेदार फूल, बहुत सुंदर सफ़ेद और नीला रंग का फूल होता है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों। तो चलो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आप इस पत्ते को, इस पेड़ को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में जान लें। तो दोस्तों, सबसे पहला फायदा मैं आपको त्वचा रोग के लिए बताऊंगा। ये जो पत्ते हैं, इसे पीस कर पेस्ट बना लीजिए, और अगर दांत खाज खुजली हो तो उसके ऊपर आप इसका लेप लगा दीजिए, तो दांत खाज खुजली जो है ठीक हो जाता है। इतना फायदेमंद है दोस्तों यह पत्ता। और यहाँ तक कि दोस्तों, अगर घाव है, फोड़ा फुंसी है, उसमें भी आप इसके पत्तों को पीस कर लगा सकते हैं। और दोस्तों, जो काम इसका पत्ता करता है वही काम इसका फली भी करता है। अगर फली आपको मिलता है ताज़ा ताज़ा हरा हरा, तो उसे भी पीस कर उसके अंदर बीज निकाल पीस कर लगा लीजिए। और अगर सूखा है तो इसको फोड़ने के बाद इसके अंदर बीज निकलता है। लगता है इसमें बीज पैदा नहीं हुआ है, देखिए बहुत छोटा है। ये बीज भी त्वचा रोग के लिए रामबाण औषधि है। और हाँ दोस्तों, इस बीज से तेल भी निकलता है। वह तेल आयुर्वेदिक दुकान में मिलता है। अगर वह तेल आप उपयोग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। हर प्रकार के त्वचा रोग में आप लगा सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर सर में जू हो, डेंड्रफ हो, तो भी आप इसका तेल लगाएंगे तो सर का डेंड्रफ जो है नष्ट हो जाता है, जुआ भी नष्ट हो जाता है। और अगर मान लो आपका बाल झड़ता है, गिरता है, तो भी आप इसके तेल का इस्तेमाल अगर करते हैं तो बालों का झड़ना जो है रुक जाएगा, झड़ेगा नहीं। और बाल का जड़ भी मजबूत होगा और घने घने बाल होंगे, मजबूत बाल होंगे। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों यह बीज से निकलने वाला तेल। ये देखिए, और सड़े गले घाव में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इस पत्ते को आप सड़े गले घाव में इसका काढ़ा बनाकर उस काढ़े से अगर घाव को धोते हैं तो वह घाव बहुत जल्दी सूख जाएगा। और दोस्तों, अगर मुँह के छाले हैं, मुँह में फोड़े फुंसी हैं तो आप इसके डंटल के दतून करते हैं तो मुँह के छाले, फोड़े फुंसी ठीक हो जाते हैं। डंटल किसे कहते हैं? ये देखिए डंटल है, लकड़ी। और मात्र इसके लकड़ी के चबाने से कैंसर रोग भी ठीक होता है। अगर किसी के मुँह में घाव है तो आप इसके लकड़ी को चबा सकते हैं, खा सकते हैं। और भी इसके फ़ायदे हैं, आप इसके छाल को भी उपयोग कर सकते हैं। ये जो ये जो छाल देख रहे हैं, इस छाल को भी निकाल कर आप काढ़ा बनाकर अगर कुल्ली करते हैं तो भी मुँह के घाव, फोड़े, फुंसी, मुँह के अंदर होने वाले जितने भी रोग सब ठीक होते हैं। और ग्रामीण क्षेत्र में बहुत से लोग तो दोस्तों इसका दतून करते हैं तो उनके दांतों में किसी भी तरीके का रोग नहीं होता है। देखिए ये है दतून, ये देखिए ये है दतून। इस दतून करने से दांतों के जितने भी रोग होते हैं, पैरिया रोग, दांत के अंदर मवाद आना, खून निकलना, वो सभी रोग इस दतून करने से ठीक होता है। ये बहुत ही अच्छा जड़ी बूटी है दोस्तों, इसके फायदे बहुत सारे हैं। आ, और भी इसके फायदे हैं। तो इस तरह से यह एक बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है दोस्तों, देख लीजिए, पहचान लीजिए। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को हम यही समाप्त करते हैं। अगर जानकारी लाभदायक हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.